नमस्कार मित्रों, जय हिंद, वंदे मातरम। मैं चंद्रवर्धन स्वागत करता हूं आपका आपके अपने YouTube चैनल EduCare में। पिछले वीडियोज में हम लोग देख रहे थे BPSC 66th के क्वेश्चंस आंसर्स और 1 से 100 तक हम लोग कर चुके थे। इस वीडियो में हम लोग 101 से 150 तक क्वेश्चन टोटल डिस्कशन करने वाले हैं, ठीक है। और इसमें दिए जाएंगे आपको पूर्णतया सटीक आंसर्स। तो वीडियो को पूरा देखिए, यदि चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब कर लीजिए ताकि आगे जितने भी वीडियोज आए उनका जो नोटिफिकेशन है वो आपको लगातार मिलता रहे। यदि चैनल पर सदस्य हैं पहले से तो ज़रूर वीडियो को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और कमेंट जरूर कीजिए कि आपको टोटल कितने नंबर्स आए हैं, ठीक है। तो आइए इसी के साथ शुरू करते हैं आज का अपना वीडियो। और एक बार फिर मैं चंद्रवर्धन स्वागत करता हूं आपका अपने यूट्यूब चैनल EduCare में। आइए देखते हैं 101 नंबर क्वेश्चन क्या है। प्रसिद्ध नाटक नील दर्पण, जिसमें इंडिगो की खेती करने वाले किसानों के दमन का चित्रण किया गया। इंडिगो दे दिया है यहाँ पे, हर बार नील देता था, इस बार इंडिगो दे दिया है, अंग्रेजी लिख दिया है हिंदी में भी, ठीक है। तो इसमें जो होगा दीन बंधु मित्र होगा। नील दर्पण जैसे ही आया वैसे ही दीन बंधु मित्र। और यह जो है आपको बिहार स्पेशल जो मैंने दिया था, आधुनिक बिहार का इतिहास का वीडियो भी दिया था और आपको नोट्स भी दिया था, उसमें आपको आसानी से मिल जाएगा, ठीक है। नेक्स्ट है 1760 का प्रसिद्ध बांडीवास का युद्ध अंग्रेजों के द्वारा किसके खिलाफ लड़ा गया था? तो यह फ्रांसीसी के द्वारा लड़ा गया था। अंग्रेज और फ्रांस के बीच में युद्ध हुआ था, ठीक है। यूरोप में जो 7 वर्षीय युद्ध शुरू हुआ था उसी के साथ साथ यह भी युद्ध शुरू हो गया था, ओके। तो आपका आंसर हो जाएगा ए, ओके। और यह भी जो है आपका आधुनिक बिहार का जो नोट्स मैंने दिया है उसमें आपको मिल जाएगा। और इसके अलावा एक वीडियो भी मैंने बनाया था जिसमें कि यूरोपियों का भारत आगमन, इस टॉपिक से एक वीडियो बनाया था जिसमें यह आपको मिल जाएगा क्वेश्चन। निम्न में से किस अधिनियम ने भारत में पृथक निर्वाचक मंडल का आरंभ किया था? तो यह 1909 का अधिनियम हो जाएगा। इसमें मुसलमानों के लिए अलग जो है पृथक निर्वाचक मंडल का आरंभ किया गया था 1909 में, ठीक है। और 1919 का जो एक्ट था उसमें आपको दलितों के लिए एवं अन्य वर्गों के लिए भी जो है पृथक निर्वाचन शुरू कर दिया गया था, ठीक है। तो ये 1909 हो जाएगा। और यह भी इसके लिए अलग से वीडियो जो मैंने बनाया था जिसमें कि आपका 1773 से लेकर के 1947 तक का टोटल एक्ट का मैंने जिक्र किया था, तो उस वीडियो में आपको इसका आंसर जरूर मिल जाएगा, ठीक है। तो यह सब क्वेश्चन जो है ना, सब या तो वीडियो से आए हैं या फिर नोट्स से आए हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। 1831 में बुद्धो भगत के नेतृत्व में कोल विद्रोह किस क्षेत्र में हुआ था? तो कच्छ तो आपका गुजरात में है, तो वहां तो ये हुआ नहीं था। पश्चिमी घाट आप जानते हैं भारत के दक्षिण में स्थित है पश्चिमी घाट, उधर आपका बिहार है नहीं, और यहाँ पर कोल विद्रोह जो था वो बिहार झारखंड के क्षेत्र में हुआ था। सतारा जो है वो महाराष्ट्र में है, तो आप आसानी से इसका आंसर जो है सिंहभूम दे सकते थे, ठीक है, यदि थोड़ा सा भारत के मैप पर पकड़ होती तो, ठीक है। और यह जो है आपका कोल विद्रोह का पूरा का पूरा नोट्स मैंने दिया हुआ है, जो आपका बिहार आधुनिक बिहार का इतिहास का नोट्स था उसमें आपको ये आंसर मिल जाएगा। तो इसका आंसर क्या हो जाएगा, बी हो जाएगा, सिंहभूम हो जाएगा, ओके, इसमें कोई डाउट नहीं है। बिहार में अठारह सौ सत्तावन के विद्रोह का नेतृत्व किसने किया? तो यह तो फेवरेट क्वेश्चन है, इस बार कोई भी डाउट नहीं है, तो इसलिए कुंवर सिंह आंसर हो जाएगा, ठीक है, सी आंसर हो जाएगा इसका। नेक्स्ट, जनजाति और जिले के निम्न जोड़ों में से कौन सा सही नहीं है? कौन सा सही नहीं है? तो इसमें जो है संथाल और बांका, मेरे हिसाब से यह आंसर सही होना चाहिए। वैसे कुछ लोग जो है मुंडा जमुई भी दे रहे हैं, अब इसका आयोग क्या आंसर देता है उस पर डिपेंड करता है, ठीक है। तो यह जो थोड़ा सा है डाउट वाला क्वेश्चन है, वैसे मेरे हिसाब से संथाल और बांका होना चाहिए, ठीक है। अब बाकी आयोग का देखते हैं क्या आंसर देता है, कुछ क्वेश्चन होंगे डाउट वाले। बिहार राज्य के कुल भौगोलिक क्षेत्र की तुलना में समस्त वन समस्त वन्य क्षेत्र का प्रतिशत है, ठीक है, तो ये 7.3% आता है, ठीक है, 7.3% आता है टोटल। मैंने नोट्स में भी आपको दिया था, जो वन का बिहार के जितने वन हैं उनके बारे में जब मैं बता रहा था तो नोट्स में मैंने आपको दिया था 7.3 है और उसके आसपास 7.27 या सबसे नज़दीक का है, इसलिए आपका यही होना चाहिए, ठीक है। कुछ लोग जो है 7.76 मान रहे हैं इसको और कह रहे हैं कि आंसर ई होगा, ठीक है, लेकिन यह जो है आपका वन सर्वेक्षण रिपोर्ट जो है 2019 का लेटेस्ट वाला, उसमें आपका 7.3 एकदम डाटा के साथ दिया हुआ है, जो कि मैंने आपको भी बताया है, ठीक। तो यहाँ पर 7.27 आंसर होना चाहिए, ठीक है। आगे देख लेते हैं, निम्न में से किस जिले में बिहार का एकमात्र राष्ट्रीय उद्यान स्थित है? तो यह तो जानते हैं आप, वाल्मीकि वाल्मीकि जो राष्ट्रीय उद्यान है केवल वही एक है और पश्चिम चंपारण में है, और यह भी आपको मेरे नोट्स में मिल जाएगा जिसमें वन एवं अभ्यारण्य का चर्चा मैंने किया है, तो इसका आंसर सी हो जाएगा। और ये आसान क्वेश्चन था, कोई भी बना सकता था, बिहार स्पेशल से यही यह क्वेश्चन है। यहाँ पर देख लेते हैं, भौगोलिक क्षेत्र की दृष्टि से जापान का सबसे बड़ा द्वीप है। तो यह थोड़ा सा ट्रिकी क्वेश्चन था, यहाँ पर होन्सू होगा, कुछ लोगों ने बनाया होगा, कुछ लोगों ने नहीं बनाया होगा, या अधिकतर लोग पढ़ के नहीं गए होंगे। यदि मैप पर कंट्रोल होगा या फिर स्पेशली पढ़ा होगा जापान के बारे में तभी बता सकते हैं। नेक्स्ट देख लेते हैं, ग्रीनलैंड निम्न देशों में से किस देश का भाग है? तो यह जो है डेनमार्क का भाग है। यदि आपका कंट्रोल होगा मैप पर और विश्व विश्व भूगोल आपने ढंग से पढ़ा होगा तो यह आप आसानी से बता सकते हैं, ठीक है। ग्रीनलैंड के बारे में पढ़ाया जाता है, ठीक है। मैंने तो चूंकि वीडियो नहीं बनाया है, लेकिन नोट्स जरूर दिया था, उसमें आपको मिल जाएगा, ठीक है। डेनमार्क ए आंसर होगा इसका। दिसंबर 2018 तक के कुल अनुसार विश्व के निम्न देशों में से किस देश में सबसे अधिक भारतीय आबादी है? तो दिसंबर 2018 के आंकड़ों के अनुसार जो है आपका संयुक्त अरब अमीरात होना चाहिए, ठीक है। संयुक्त अरब अमीरात यूएई, इसका आंसर ए होना चाहिए, ठीक है। आगे देख लेते हैं, और ये इंटरनेट से चेक किया हुआ है तो आप टेंशन ना लीजिएगा। कुछ लोग डाउट में रख रहे हैं संयुक्त राज्य अमेरिका के साथ, लेकिन संयुक्त राज्य अमेरिका में सबसे ज़्यादा लोग नहीं है, ठीक है। तो आप निश्चिंत होकर के यूएई टिक कीजिए। नेक्स्ट है, निम्न देशों में से किस देश में 2019 में सालाना सबसे अधिक सोने का उत्पादन टन में हुआ? तो यह जो है चाइना में हुआ था, ठीक है, चाइना में हुआ था, यह हम श्योर हैं, ठीक है, इंटरनेट पर भी देखा हुआ है, तो इसलिए सी आंसर होगा इसका, कोई भी डाउट इसमें नहीं है, ठीक है। निम्न में से किस महाद्वीप में सबसे अधिक देश हैं? ठीक है, तो यहाँ पर थोड़ा सा आपको मैप पर कंट्रोल होता तो आप आसानी से बना सकते थे कि यह अफ्रीका होगा। वैसे विश्व का सबसे बड़ा महाद्वीप जो है वो एशिया है, लेकिन आप देख सकते हैं एशिया में भारत है, चीन है, आधा रूस है, तो यह बहुत बड़े देश है, ठीक है। इस कारण से एशिया का जो क्षेत्रफल हो जाता है वो बहुत ज़्यादा हो जाता है, लेकिन अफ्रीका में छोटे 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 बहुत सारे देश हैं, ठीक है। तो अफ्रीका इसका आंसर होना चाहिए सी, बिल्कुल कोई डाउट नहीं है इसमें, ठीक है। और इंटरनेट पर भी चेक किया हुआ है, टेंशन ना लीजिए। 2011 की जनगणना के अनुसार भारत के किस राज्य के आदिवासियों की आबादी का प्रतिशत उसकी कुल आबादी की तुलना में सबसे अधिक है? ठीक है, तो यह आप देख सकते हैं मिजोरम हो जाएगा इसका आंसर, ठीक है, डाउट नहीं है इसमें। 2011 की जनगणना के अनुसार आप देख सकते हैं, ठीक है, आबादी का प्रतिशत जो है वह मिजोरम में ज्यादा है। निम्न कॉफी उत्पादक क्षेत्रों में से कौन सा क्षेत्र कर्नाटक में नहीं है? तो चिकमंगलूर भी कर्नाटक में है, कुर्ग भी है, और बाबा बदून की, ये बाबा बदून की पहाड़ी होती है, ठीक है, तो गिरी इसीलिए लिख दे रहा, पहाड़ी को गिरी भी कहते हैं, ठीक है। तो यहाँ पर जो है पुलनेज सही आंसर हो जाएगा, डी जो है पुलनेज वो सही आंसर यहाँ पर हो जाएगा, निश्चिंत रहिए, बिल्कुल सही आंसर है। भौगोलिक क्षेत्र की दृष्टि से भारत के निम्न जिलों में से कौन सा जिला सबसे बड़ा है? अब यहाँ पर जो है ना, मतलब एकदम लेटेस्ट करंट है और आपको थोड़ा सा दिमाग लगाना होगा तब जाकर के आप बना सकेंगे। कुछ समय पहले तक कच्छ हुआ करता था सबसे बड़ा जिला, और इसमें बहुत सारे यूट्यूबर्स जो हैं वो भी कंफ्यूज हुए हैं। कच्छ जो था वह कुछ समय पहले तक सबसे बड़ा जिला हुआ करता था, लेकिन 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 मैंने आपको करेंट अफेयर्स में पढ़ाया था कि भारत ने अपना नया मैप जारी किया है धारा 370 हटाने के बाद। तो उसमें जो है पहले क्या हुआ करता था कि आपका ये जो पीए पीओके का क्षेत्र है, ठीक है, आपका ये ये जो पीओ पीओके का क्षेत्र है उसके अंदर भी आधा लेह आता था, ठीक है। तो पहले जो था वो पीओके के, के भाग के रूप में जो लेह था उसको काउंट नहीं किया जाता था, ठीक है। उसको काउंट नहीं करने पर कच्छ जो था वह भारत का सबसे बड़ा जिला हुआ करता था। लेकिन जो भारत का नया मैप जारी हुआ है उसमें आपका जो लेह लद्दाख है और जो आपका जम्मू कश्मीर है उसके पूरे भाग को भारत के नक्शे में जोड़ दिया गया है। तो जब पीओके वाला हिस्सा भी लेह का वो भारत वाले नक्शे में जोड़ दिया गया तो अब वर्तमान में जो लेह है वह भारत का सबसे बड़ा जिला हो गया है, ठीक है। तो इसलिए आपको यहाँ पर कंफ्यूज्ड नहीं होना है। यहाँ पर ए अगर आपने मारा है तो बिल्कुल सही है, ठीक है। और जो लोग बता रहे हैं कि कच्छ है उनको यह जान लेना चाहिए कि भारत का नया नक्शा कब जारी हुआ, कैसे जारी हुआ, ठीक है, और करेंट से अपडेटेड रहना चाहिए, ठीक है। और यह यदि आपने मेरा नोट्स पढ़ा होता तो निश्चित रूप से आप बना सकते थे, ठीक है। भारत में किस राज्य में वन्य जीव अभयारण्य सबसे अधिक संख्या में है? तो सबसे अधिक संख्या में वन्य जीव अभयारण्य महाराष्ट्र में है। करेंट अफेयर्स पढ़ाने के दौरान जब भी वन्य जीव अभयारण्य का चर्चा आता है तो बराबर मैं कहता हूं कि सबसे ज्यादा वन्य जीव अभयारण्य जो है वह महाराष्ट्र में है, तो यह आपको याद होगा शायद, ठीक है। तो बिल्कुल सही आंसर है, कोई दिक्कत नहीं है इसमें। अगर आपने मारा है सी तो बिल्कुल सही होगा। बिहार में प्रवाहित होने वाली निम्न नदियों में से उत्तर की ओर प्रवाहित होने वाली कौन सी नदी है? तो आप देख सकते हैं यहाँ पर जो है कंफ्यूज किया है, यहाँ पर कंफ्यूज किया है। ये सारी नदियां जो है बागमती है, कमला है, कोसी है, गंडक है, यह सब जो है उत्तरी बिहार में स्थित है, मतलब उत्तरी बिहार में बहती है, ठीक है। और सब जो है आप ये इसको अगर बिहार देख लें, चूंकि चौड़ा आकृति है तो इसको अगर हम बिहार मान लें तो यहाँ से आपकी गंगा नदी बहती है और ये सारी नदियाँ जो है ऊपर से हिमालय से नेपाल के तराई से आकर के और तब दक्षिण की ओर बहती हैं, ठीक है, और दक्षिण की ओर बह करके गंगा नदी में मिल जाती है। तो सारी नदियां वैसे ही है जो कि उत्तर बिहार में बहती है, ठीक है। तो इसमें थोड़ा सा ट्रिकी क्वेश्चन है, इसमें या तो कमला दे सकता है, ठीक है, बाकी तीनों में तो कोई डाउट नहीं है, बागमती हो गया, कोसी है, गंडक है, बाकी तीनों में कोई डाउट नहीं है, या तो कमला दे सकता है या फिर ई दे देगा, ठीक है, ई दे देगा, उपयुक्त में से कोई नहीं, ठीक है। अब देखते हैं आयोग क्या आंसर देता है। मेरे हिसाब से फिलहाल आंसर ई होना चाहिए, यदि आपने ई लगाया है तो सही होगा, ठीक है। आगे देख लेते हैं, निम्न हिमालय पर्वत श्रेणियों में से किस पर्वत श्रेणी को अटल टनल पार करती है? तो यह जो है पूर्वी पीर पंजाल हो जाएगा। अटल टनल के बारे में मैंने आपको नोट्स में बताया था, ठीक है, यदि आपने ढंग से पढ़ा होगा तो यह पूर्वी पंजाल आपने आसानी से लगाया होगा। डी इसका आंसर हो जाएगा, बिल्कुल सही है, नो डाउट। भारत का तेरहवां प्रधान बंदरगाह किस राज्य में स्थापित किया जाने वाला है? तो यह जो है महाराष्ट्र में स्थापित किया जाने वाला है, ठीक है। यह भी मैंने बताया है अपने नोट्स में, आप यदि देखना चाहें तो देख सकते हैं, ठीक है। सी इसका आंसर हो जाएगा। निम्न राज्यों में से कौन सा राज्य भारत में सर्वाधिक सौर ऊर्जा उत्पादक है? सर्वाधिक सौर ऊर्जा का उत्पादन कर्नाटका करता है। कई बार मैं बता चुका हूं अपने करेंट अफेयर्स में।
सौर ऊर्जा आजकल बराबर चर्चा में रहता है और जब भी नया प्रोजेक्ट कोई आता है तब इसका जिक्र मैं जरूर करता हूँ, ठीक है। तो कर्नाटक यदि आपने मेरा करेंट अफेयर्स का नोट्स बराबर फॉलो किया होगा तो बिल्कुल ही मार सकते थे। नेक्स्ट है, खनिज और जिले के निम्न जोड़ों में से कौन सा जीरा, कौन सा जोड़ा सही है, ठीक है। तो आपका <clears throat> इसमें जो हो जाएगा क्वार्टजाइट जो है वो मधुबनी में नहीं पाया जाता है, ठीक है, तो यह जो है सही नहीं है। फिर लेड जिंक गया, यह भी जो है आपका सही नहीं है, ठीक। फिर आपका माइका और भागलपुर देखें तो यह भी सही नहीं है। ये जो है आपका लाइम स्टोन और कैमूर, यह बिल्कुल सही है। लाइम स्टोन और कैमूर जो है वह बिल्कुल सही है। मैंने जो आपको नोट्स दिया था उसमें भी आप आसानी से इसको देख सकते हैं, उसमें भी आपको मिल सकता है। जो आपका खनिज का स्पेशल चैप्टर जो मैंने बनाया था उसमें आप नोट्स में ये मिल जाएगा आपको, ठीक है, लाइम स्टोन कैमूर, ठीक। तो इसका आंसर क्या हो जाएगा, ए हो जाएगा। आगे देख लेते हैं, उद्योग और स्थान के निम्न जोड़ों में से कौन सा जोड़ा सही नहीं है, ठीक है। तो यहाँ पर जो है आप देख सकते हैं फर्टिलाइजर भौराही में है, ठीक है। सीमेंट जो है वो तो बाजारी में है ही, वो तो मैंने नोट्स में दे ही दिया था। ऑयल रिफाइनरी बरौनी में है ही। तो यहाँ पर जो है रेल डिब्बा और अभियांत्रिकी यह भागलपुर में नहीं मिलता है, मुझे कहीं भी नहीं मिला कि भागलपुर में रेल डब्बा और अभियांत्रिकी का कारखाना है, और नोट्स में भी मैंने यही लिखा था। तो आपका डी होना चाहिए इसका आंसर, ठीक है। तो आगे बढ़ते हैं, बिहार के निम्न जिलों में से किस जिले में, में ही पिडमोंट स्वैम्प मिट्टी पाई जाती है? पिडमोंट स्वैम्प मिट्टी इसको क्या बोलते हैं, तराई मिट्टी कहते हैं, ठीक है। तराई मिट्टी कहाँ पाई जाएगी? पश्चिमी चंपारण में पाई जाएगी। आपको मैंने बताया था कि बिहार को यदि देख लें, बिहार को यह देख लें तो यहाँ पर जो आपका क्षेत्र है, यह जो क्षेत्र है आपका पश्चिमोत्तर जो क्षेत्र है, ये आपका सोमेश्वर की पहाड़ी का क्षेत्र है। सोमेश्वर की पहाड़ी मिलती है यहाँ पर, रामनगर दून मिलता है, और उसके जस्ट नीचे जो है तराई का प्रदेश है। ये जो प्रदेश है यह छोटी सी चौ थोड़ी सी चौड़ाई में एक पट्टी है जो कि तराई का प्रदेश है, और यहीं पर जो है आपका तराई वाली मिट्टी मिलती है, पिडमोंट स्वयं मिट्टी पाई जाती है यहीं पर। और यह क्षेत्र जो है आपका पश्चिमी चंपारण, पूर्वी चंपारण का क्षेत्र है। तो यहाँ पर पश्चिमी चंपारण दिया हुआ है, यही आंसर इसका हो जाएगा सी आंसर यही होगा। <clears throat> थोड़ा सा कंफ्यूज करने के लिए यहाँ पर पिडमोंट स्वैप दे दिया है मिट्टी, वैसे तराई मिट्टी लिखता तो अधिकतर लोगों का आंसर सही हो सकता था। बिहार के निम्न प्रशासनिक विभागीय जोड़ों में से किस जोड़े से गंगा नदी नहीं बहती है? गंगा नदी नहीं बहती है, तो यहाँ पर <clears throat> जो है आप देख सकते हैं कोसी और मगध है।
तो कोसी जो है वो तो ठीक है, लेकिन मगध, मगध का क्षेत्र कहाँ आता है? पटना का क्षेत्र आता है मगध में, ठीक है। तो पटना से तो गंगा नदी बहती ही है, तो यह तो आंसर नहीं होना चाहिए। तिरहुत और सारण, सारण देख ले तो सारण में आपका देखते ही हैं आपकी सोनपुर के नज़दीक जो है नर्मदा नदी, ये आपका गंडक नदी जो है वह मिलती है गंगा नदी से, तो सारण में तो गंगा नदी बहती ही है, ठीक है। भागलपुर में तो गंगा नदी बहती ही है, गंगा नदी की सर, सर्वाधिक लंबाई जो है बिहार में वह आपका दूसरे स्थान पर भागलपुर ही आता है। तो वैसे मुंगेर में भी बहती है थोड़ी बहुत, लेकिन मेरे हिसाब से दरभंगा और मुंगेर, मुंगेर होना चाहिए। वैसे ये डाउट वाला क्वेश्चन है, यहाँ पर जो है मेरे हिसाब से ई होना चाहिए आंसर, ठीक है, ई आंसर होना चाहिए। यदि आयोग क्या देता है उस पर निर्भर करता है, ठीक है। तो यहाँ पर मैं ई ही मान करके चलता हूँ, ठीक। आगे देख लेते हैं, वर्ष 1632 में बिहार के पटना शहर में कौन सी कंपनी ने अपनी फैक्ट्री स्थापित की? ये तो पहले पेज पर आधुनिक बिहार का जो मैंने नोट्स दिया था और जो वीडियो बनाया था उसके पहले ही पेज पर जितने भी आपके फैक्ट्रीज थे, 1651 में मैंने बताया था कि अंग्रेजों की फैक्ट्री खोली थी, 1632 में मैंने बताया था कि डच ईस्ट इंडिया कंपनी की फैक्ट्री खोली थी पटना में, ठीक है। और पटना में कहाँ स्थित है यह भी मैंने आपको डिटेल से बताया था, ठीक है। तो यह तो आप छोड़ ही नहीं सकते थे और आपका गलत हो ही नहीं सकता था, ठीक है, यदि आपने वो वीडियो देखा होगा और नोट्स देखा होगा, ठीक है। आप देख रहे हैं कि बिहार स्पेशल का अधिकतर जो भी मैंने नोट्स या वीडियो बनाए हैं उसी से क्वेश्चन आए हैं, ठीक है। जिसका नहीं बनाया हूं उस पर मैं दावा नहीं कर सकता। निम्नलिखित में से कौन सा विकेंद्रीयकरण का वैशिष्ट्य नहीं है? विकेंद्रीकरण, विकेंद्रीकरण किसको कहते हैं? मतलब कि आपने आधुनिक बिहार के इतिहास में देखा होगा, या फिर जब मैं एक्ट बता रहा था, 1773 का एक्ट बता रहा था और बाकी सारे एक्ट बता रहा था, उस समय मैंने विकेंद्रीकरण की भी चर्चा की थी, ठीक है। कहने का मतलब सत्ता का जो वो है, सत्ता का जो पूरा ताकत है वो एक जगह से हटा करके अलग-अलग ग्रुप्स में बांट देना, अलग-अलग जगहों पर बांट देना, ठीक है, उसको बोलते हैं यहाँ पर विकेंद्रीकरण, आप राज व्यवस्था पॉलिटी के अंतर्गत, ठीक है। तो इसमें जो है स्वायत्तता तो दी जाती है, स्वायत्तता के लिए ही जो है विकेंद्रीकरण किया जाता है। लोक सहभागिता, लोगों का जो आपका योगदान है उसको बढ़ाने के लिए जो है यह किया ही जाता है। डी आप देख सकते हैं स्थानीय समुदायों को सशक्त बनाना विकेंद्रीकरण के माध्यम से यह किया ही जाता है। यह जो है आपका सी, इसको थोड़ा सा दिमाग लगा के आप बना सकते थे, स्थानीय समुदायों में आत्मविश्वास को नहीं जगाना, ठीक है। तो आत्मविश्वास को नहीं जगाना यानी कि निगेटिव कमेंट हो गया ये, तो यही आंसर हो जाएगा आपका सी, ठीक है। आप आसानी से इसको बना सकते थे। और इसमें जो है विकेंद्रीकरण का सबसे अच्छा उदाहरण जो है आपका ग्राम पंचायत है। ग्राम पंचायत को यदि आप दिमाग में रख करके इसका आंसर बनाते हैं तो बिल्कुल हो जाता। स्वायत्तता उसको दी गई है ग्राम पंचायत को, लोक सहभागिता उसमें जरूरी होती है और स्थानीय समुदायों को सशक्त भी बनाया जाता है, ठीक है। तो यदि आप ग्राम पंचायत को उदाहरण लेकर के इसका आंसर बनाते हैं तो बिल्कुल सही होता, ठीक है। आगे देख लेते हैं, ब्रिटिश शासनकाल में संविधान के विकास में कौन सा कानून ऐतिहासिक नहीं था? यह तो थोड़ा सा दिमाग लगाते और आसानी से बन जाता। 1773 ब्रिटिश काल था, 1833 ब्रिटिश काल था, 1919 ब्रिटिश काल था, क्या 1955 भी ब्रिटिश काल था? नहीं था। 1947 में हम आजाद हो चुके थे, इसलिए सीधा सीधा आंसर यही होगा, ठीक है। <clears throat> ओके, तो डी इसका आंसर होगा। थोड़ा सा दिमाग लगाना था, केवल किताबी कीड़ा बनने से अब काम नहीं चलने वाला है, आपको अपना दिमाग भी लगाना होगा, ढंग से पढ़ना होगा, ठीक है। वो जो लूसेंट रट ली, रट लिया करते थे और बाकी जीके की किताबें रट करके चले जाया करते थे, तो उससे अब काम नहीं चलने वाला है BPSC में, ठीक है। हाल ही में संसद की नई इमारत के निर्माण की बोली किसने जीत ली है? तो इसके लिए टाटा प्रोजेक्ट्स और आपका एल एन टी दोनों ने बोली लगाया था, लेकिन आपका टा, टाटा प्रोजेक्ट्स का जो बोली है वो कम था, ठीक है। इसने टेंडर में कम राशि अंकित किया और उम्मीद है कि टाटा प्रोजेक्ट्स लिमिटेड को ही यह मिल जाएगा, ठीक है। अब तक शायद मिल भी गया होगा, तो इसका आंसर जो है वो सी होगा। ओके, आगे देख लेते हैं, भारत के संविधान का कौन सा अनुच्छेद भारतीय निर्वाचन आयोग की स्थापना से संबंधित है? तो यह अनुच्छेद 324 है, 324 अनुच्छेद, ठीक है। यह भी जो है राज्य व्यवस्था के जो मैंने वीडियोज बनाए हैं, अगर उन्होंने वो आपने देखे होंगे तो आसानी से इसको बना सकते थे, ठीक है। तो इसका आंसर क्या हो जाएगा? ए हो जाएगा। आगे देख लेते हैं, वर्तमान में राष्ट्रीय महिला आयोग की प्रमुख कौन है? तो यह जो है रेखा शर्मा है। कितनी बार करेंट अफेयर्स में पॉइंट्स आते हैं महिलाओं से जुड़े हुए, ठीक है, और महिला आयोग की अध्यक्ष का जो है जिक्र किया जाता है, ठीक है। दिल्ली महिला आयोग की अध्यक्ष का भी किया जाता है, बिहार महिला आयोग की अध्यक्ष का भी जिक्र किया जाता है। तो वो सब आप ध्यान से पढ़ा करिएगा तभी आप जो है BPSC निकाल सकते हैं, ठीक है। सी इसका आंसर हो जाएगा रेखा शर्मा। ओके, आगे देख लेते हैं, विधि का नियम या कानून का अधिराज्य, विधि का नियम या कानून का अधिराज्य का क्या मतलब है, ठीक है। रूल ऑफ लॉ इसको कहते हैं, इसका क्या मतलब है? तो सभी के लिए एक कानून और सभी के लिए एक न्यायतंत्र, यही तो होना चाहिए ना। सभी के लिए एक कानून और सभी के लिए एक राज्य, ये तो होगा नहीं। आप आंसर छांट सकते थे यहाँ पर, सभी के लिए एक राज्य और सभी के लिए एक न्यायतंत्र, ये कोई जरूरी तो नहीं हो कि सभी के लिए एक ही राज्य हो, अलग अलग राज्य में भी तो हो सकते हैं, है ना। और यहाँ पर जो है सभी के लिए एक कानून और सभी के लिए एक राज्य, यह भी नहीं होगा। इसी दोनों ऑप्शन लगभग सेम ही है, ठीक है। तो यहाँ पर जो है सभी के लिए एक कानून होना चाहिए और सभी के लिए एक ही जुडिशरी भी होना चाहिए, तो ए आंसर जो है वो सही होगा। डी भी, डी तो बिल्कुल ही नहीं है, एक के लिए सभी कानून हो और सभी के लिए एक न्यायतंत्र हो, ये तो बिल्कुल ही नहीं होगा। तो यहाँ पर ऑप्शन आप छाट सकते थे, दिमाग लगाना था। पंचायती राज संस्थाओं को 29 कार्यों की सूची किस अनुच्छेद के तहत दी गई है? ठीक है, तो यह जो है थोड़ा सा डाउटफुल है। आप सेक्शन तो पढ़ते हैं, आर्टिकल तो पढ़ते हैं, सब आर्टिकल कोई नहीं पढ़ता है, तो यह देने का कोई तुक नहीं बनता था। BPSC हर साल एक दो तीन चार क्वेश्चन ऐसा दे देता है जो कि थोड़ा सा डाउट में हो जाता है या फिर कोई नहीं बनाया होता है, ठीक है। तो इसका आंसर मैं नहीं दे पाऊंगा, क्षमा प्रार्थी हूँ। आगे देख लेते हैं, नागरिकता संशोधन कानून कब पारित हुआ था? इसमें भी थोड़ा सा दिमाग लगाना था, थोड़ा सा दिमाग लगाना था। अगर आप न्यूज बराबर सुनते होंगे तो आसानी से दे सकते थे। सबसे पहले तो आंसर ऑप्शन छांट लेना है। 2018 में तो हुआ ही नहीं था तो यह गलत हो गया, 2020 में हुआ नहीं है तो यह भी गलत हो गया, अक्टूबर ये तो हाल ही का है तो ये तो होगा नहीं। अब बच गया ये दोनों, ये दोनों में भी आप देखें तो आपको याद होगा जब डोनाल्ड ट्रंप आए थे तब तक जो है शाहीन बाग का आंदोलन चल रहा था फरवरी 2020 तक। तो फैब 2020 तक जो है आपका आंदोलन ही चल रहा था, और ये आंदोलन कितने महीने चला था? दो महीने चला था, टू मंथ्स ये आंदोलन चला था। और जैसे ही सिटीजनशिप अमेंडमेंट एक्ट लागू हुआ, पारित हुआ था, वैसे ही जो है आंदोलन शुरू हो गया था। तो फरवरी से दो माह हटा दीजिए तो 11 दिसंबर 2019 आपका आंसर तुरंत आ जाएगा बी, ठीक है। अक्टूबर होने का सवाल नहीं है, अक्टूबर में आप देख सकते हैं यार, अगस्त सितंबर में तो आपका मानसून सत्र ही चलता है, तो शीत सत्र में यह लागू हुआ था, शीत सत्र नवंबर दिसंबर में चलता है, तो वैसे भी आप निकाल सकते हैं, ठीक है। तो थोड़ा सा यदि आप न्यूज भी सुना करें तो ज़्यादा अच्छा होगा, थोड़ा करंट इवेंट जो है न्यूज वगैरह से भी मिल जाता है, ठीक है। तिहत्तरवें संविधान संशोधन कानून की वैधानिक शुरुआत किस संशोधन बिल से हुई थी? ठीक है, तो यह जो है थोड़ा सा डाउट है मुझे इसमें, इसलिए इसका आंसर नहीं दे रहा हूँ, ठीक है, आप देख लीजिएगा। बिहार सरकार ने अगस्त 2018 में एक नई योजना सतत जीविकोपार्जन योजना शुरू की, इस योजना का क्या उद्देश्य है? ठीक है, तो इस योजना का एक से अधिक उद्देश्य है, इसमें ई ऑप्शन होना चाहिए आंसर में, ठीक है। अधिकतर लोग जो है सतत ऊपर लिखा हुआ है तो सतत नीचे ये इसमें दिया हुआ है, यह आसानी से बना दिए होंगे, ठीक है, लेकिन ऐसा नहीं है, ई होगा इसका। यदि आप ढंग से इंटरनेट पर सर्च करेंगे तो आपको मिल जाएगा। बिहार सरकार के सात निश्चयों में निम्नलिखित में से कौन सा सम्मिलित नहीं है? महिला रोजगार तो सम्मिलित है ही, साफ पीने का पानी सम्मिलित है ही, सभी परिवारों को बिजली की आपूर्ति सही सम्मिलित है ही, और बाल कल्याण भी है। तो इसका आंसर क्या होना चाहिए? ई होना चाहिए, क्योंकि एक से अधिक है इसमें, ठीक है, तो ई होना चाहिए।
नहीं, एक से अधिक नहीं मतलब कोई नहीं है, कोई नहीं है कहने का ये मतलब है। बिहार का प्रति व्यक्ति शुद्ध राज्य घरेलू उत्पाद स्थिर कीमतों पर देश की तुलना में कम है। वर्ष 2018-19 में यह था, ठीक है। यह जो होना चाहिए आपका, इसका आंसर यार याद नहीं है यार, इसमें भी कंफ्यूजन है दोस्तों, थोड़ा सा कंफ्यूजन है, तो इसका आंसर मैं कमेंट में लिख दूंगा या फिर डिस्क्रिप्शन में लिख दूंगा, बाद में लिख दूंगा, ठीक है। थोड़ा सा इसमें भी डाउट है मुझे, अभी इसका आंसर भी ढंग से मिला नहीं है। चार पांच क्वेश्चन ऐसे हैं जिनका आंसर ढंग से मिला नहीं है, तो उसको मैं ज़बरदस्ती तो बोल नहीं सकता, है ना। भारत में खाद्य प्रबंधन का निम्नलिखित में से कौन सा एक उद्देश्य नहीं है? तो खाद्यों का वितरण तो हम लोग करते ही हैं पीडीएस सिस्टम से, पब्लिक डिस्ट्रीब्यूशन सिस्टम से। यह जो है आपका खाद्यान्नों की खरीद तो की ही जाती है, अभी देख ही रहे हैं कि एमएसपी पर खरीद के लिए कितना ज़्यादा आंदोलन हो रहा है किसानों का। खाद्यान्नों का बफर स्टॉक का रख रखाव, यह जो नया नियम आया है उसमें आप देख सकते हैं कि एफसीआई के गोदा-, गोडाउन जो है वह कितने सारे बनाए गए हैं, तो बफर स्टॉक का को तो रखा रखाव किया ही जाता है। लेकिन निर्यात, निर्यात जो है यह आपके खाद्य प्रबंधन में शामिल फिलहाल नहीं है, ठीक है। तो यह जो हो जाएगा डी आंसर इसका हो जाएगा। भारत में राजस्व घाटे से तात्पर्य है कि भारत सरकार को अपने उन व्ययों के वित्त पोषण के लिए उधार लेने की आवश्यकता है जो पूंजीगत परिसंपत्तियों का निर्माण करते हैं। तो निर्माण करते हैं तो उसके लिए नहीं होगा, निर्माण नहीं करते हैं उसके लिए होगा। आंसर इसका क्या हो जाएगा, बी हो जाएगा मेरे हिसाब से, ठीक है। अब आयोग क्या आंसर देती है वो देखने लायक होगा, लेकिन मेरा जो है आंसर बी होगा। वर्ष 2019-20 में निम्नलिखित में से कौन सा देश भारत का सर्वाधिक व्यापारी भागीदार वाला देश है? तो यह जो है संयुक्त राज्य अमेरिका होगा, ए ऑप्शन होगा। कुछ समय पहले तक चीन था, लेकिन चीन को पीछे छोड़ करके अब संयुक्त राज्य अमेरिका जो है, यूएसए जो है, वह भारत का सबसे बड़ा व्यापारिक भागीदार वाला देश बन गया है। नेक्स्ट है, भारत माला परियोजना से निम्नलिखित में से कौन सा इंफ्रास्ट्रक्चर क्षेत्र संबंधित है? तो यह सड़क इंफ्रास्ट्रक्चर होगा। भारत माला परियोजना बहुत बार मैं बता चुका हूं, ठीक है।
Hey there.
जब भी नया कोई प्रोजेक्ट इसके अंतर्गत शुरू होता है तो उसकी चर्चा होती है करेंट अफेयर्स में और यह बताया जरूर जाता है।
Subscribe to my channel. And also press this bell icon.
तो इसका आंसर सी आप आसानी से मार सकते थे यदि आपने मेरा नोट्स पढ़ा होगा, वीडियो देखा होगा तो। भारत में औद्योगिक क्षेत्र की उपलब्धि को मापने के लिए निम्नलिखित में से कौन सी संस्था औद्योगिक उत्पादन के सूचकांक को जारी करती है? यह जो होगा एनएसएसओ होगा, ठीक है। यह भी मैं बार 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 बताता हूँ, आपका एनएसएसओ के बारे में कितनी बार बता चुका हूँ, अभी तक कोई आइडिया नहीं है मुझे, मतलब बहुत ही अधिक बार बता चुका हूँ। जब भी इसका मामला आता है कोई भी उद्योग से संबंधित तो यह जरूर बताता हूँ, ठीक है। और यह सूचकांक जो है यह भी आपको मेरे नोट्स में मिल जाएगा, ठीक है। तो एनएसएसओ होगा इसका, आप देख सकते हैं। व्यवसाय करने की सरलता पर 2020 की रिपोर्ट के अनुसार भारत ने अपने क्रम में सुधार किया है, जो है, आप यदि मोदी जी का भाषण सुनते होंगे तो ईज ऑफ डूइंग बिजनेस की रैंकिंग तो वो हमेशा खुद ही बताते रहते हैं, वैसे मेरे नोट्स में भी आपको ये मिल जाएगा, ठीक है। तो ए जो है इसका आंसर होगा, ठीक है। भारत के केंद्रीय बजट में संस्थागत कृषि साख का प्रवाह बढ़ाने के लिए 2020-21 के लिए क्या लक्ष्य रखा गया है? तो यह जो है 15 लाख करोड़ रुपया हो जाएगा। यदि आपने बजट वाला मेरा वीडियो देखा होगा और बजट वाले नोट्स पढ़े होंगे तो बिल्कुल आसानी से इसका आंसर लगा सकते थे, ठीक है। सी इसका आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट है पीएम कुसुम योजना का उद्देश्य है। पीएम कुसुम योजना बहुत बार मैं बता चुका हूं कि आपका किसानों की डीजल और किरोसिन पर निर्भरता समाप्त करना तथा पंप सेटों और सौर ऊर्जा से जोड़ना, ठीक है। तो यह जो है पीएम कुसुम योजना है। बहुत बार मैं बता चुका हूं अपने करेंट अफेयर्स में, आप लोग देख सकते हैं वीडियो और नोट्स जो है उसमें, ठीक है। आगे देख लेते हैं, निम्न में से कौन सा व्यापारिक बैंक विश्व के शीर्ष सौ देशों सौ बैंकों में शामिल है? तो भारत का सबसे बड़ा बैंक कौन है? एसबीआई है, और यही शामिल हो भी सकता है, तो इसको जो है ऑप्शन छांट भी सकते थे। HDFC bank private bank है, ठीक है, यह भी जो है प्राइवेट बैंक है। कोटक महिंद्रा बैंक भी जो है प्राइवेट बैंक है। आपका वो कौन सार्वजनिक क्षेत्र का बैंक कौन है? केवल ये है, एसबीआई है, ठीक है। तो छांट भी सकते थे और आप बता भी सकते थे क्योंकि सबसे बड़ा है और एकमात्र ही शामिल है, तो एसबीआई ही होना भी चाहिए। भारत सरकार ने 2020-21 के बजट में एक नई योजना निर्भीक घोषित की है। निर्भीक जो है आपका निर्यात क्षेत्र से संबंधित है, ठीक है, निर, निर्यात क्षेत्र से संबंधित है। यह आपने बजट वाला मेरा वीडियो देखा होगा तो आसानी से बना सकते हैं, वीडियो या नोट्स भी पढ़ा होगा तो बना सकते थे। बिहार सरकार ने 1 अप्रैल 2019 से सार्वजनिक वित्तीय प्रबंधन प्रणाली शुरू की है। यह प्रणाली यह जो है आपका कागज रहित बनाने के लिए, और सहकारिता विभाग जो है वह पहला कागज पेपरलेस डिपार्टमेंट बन भी गया है, यह भी मैंने बताया था अपने नोट्स में, ठीक है। तो आप आसानी से मेरे नोट्स से इसका आंसर भी दे सकते थे, ठीक। आगे देख लेते हैं, भारत सरकार ने 2 जनवरी 2020 को बिहार राज्य को कृषि कर्मण पुरस्कार प्रदान किया। यह पुरस्कार किसके लिए दिया गया था? तो मक्का और गेहूं के उत्पादन के लिए दिया गया था, ठीक है। और इससे पहले 2003 में दिया गया था चावल के उत्पादन के लिए, यह भी मैं बता चुका हूं, है ना। तो ये इसको भी जो है आप यदि नोट्स पढ़े होते मेरा या फिर वीडियो भी देखे होते करेंट अफेयर्स का तो आसानी से आप बना सकते थे, ठीक है। तो इस तरह से 150 टोटल क्वेश्चंस का हम लोगों ने यहाँ पर विश्लेषण किया है, ठीक है। यदि आपको वीडियो पसंद आया होगा तो चैनल <clears throat> को ज़रूर सब्सक्राइब कर लीजिए यदि नए हैं तो, और वीडियो पसंद आया होगा तो ज़रूर लाइक कीजिए, कमेंट कीजिए और शेयर कीजिए, ठीक है। और अधिक से अधिक लोगों तक ये वीडियो पहुंचाइए ताकि सब लोग अपना अपना आंसर मिला सके और बता सके कि कितना उन्होंने दिया है, ठीक है। आप भी जो है कमेंट जरूर कीजिए और बताइए कि कितना आपको मिल रहा है, कितना आपका सही हो रहा है, गलत तो आप छोड़ ही दीजिएगा, निगेटिव मार्किंग है ही नहीं। तो कितना आपका टोटल मार्क्स आ रहा है मेरे आंसर शीट के हिसाब से वो बता दीजिए, प्लस माइनस टू कर लीजिएगा तो आपका उतना ही फाइनल मार्क्स होगा, ठीक है। और जहां तक कट ऑफ की बात करें तो कट ऑफ जो है इस बार आप देख सकते हैं क्वेश्चन जो है वह थोड़ा सा टफ था, पिछली बार से क्वेश्चन थोड़ा सा टफ था या मॉडरेट कह सकते हैं, ठीक है। क्वेश्चन जो है आसान बहुत नहीं था, आपका हिस्ट्री का क्वेश्चन आसान था, ज्योग्राफी का भी क्वेश्चन कुछ कुछ आसान था 50%, ठीक है। राज व्यवस्था के क्वेश्चंस भी जो थे वो ट्रिकी थे, आपका साइंस का क्वेश्चन भी ट्रिकी था, मैथ भी जो था वो थोड़ा सा ट्रिकी था, ठीक है। मतलब पाँच के करीब आसान क्वेश्चन था, पांच क्वेश्चन थोड़ा टफ था, ठीक है। तो क्वेश्चंस भी जो थे वो थोड़े से टफ थे पिछले बार की तुलना में, और सीट भी जो है इस बार पिछले बार की तुलना में 300 सीट अधिक है, ठीक है। तो कट ऑफ जो है वह या तो पिछली बार के जैसा 97 ही रहेगा या फिर थोड़ा सा कम 95 के आसपास आ सकता है, ठीक है। वैसे औरंगाबाद में पेपर भी लीक हुआ है तो उस पर भी डिपेंड करता है कि क्या होने वाला है, ठीक है। तो 95 से लेकर के 97 के बीच में जो है आपका कट ऑफ होना चाहिए, या फिर सीधा कहें तो 95 प्लस माइनस टू जो है इसको रख लीजिए, ठीक है। यह जनरल का कट ऑफ मैं बता सकता हूँ, इसी के हिसाब से आप लोग बाकी कैटेगरीज का भी कट ऑफ निकाल सकते हैं, ठीक है। तो ठीक है, अब वीडियो को समाप्त करते हैं यहीं पर, और एक बार फिर मैं लास्ट टाइम बोल के जा रहा हूँ कि अध्ययन इंफोटेनमेंट का नाम एडुटेरिया कर दिया गया है, छोटा नाम कर दिया हूं ताकि अधिक से अधिक लोगों को आप जोड़ सके। तो वीडियो को लंबा न करते हुए इसको समाप्त करते हैं, और अधिक से अधिक लोगों को जोड़िए, लाइक कीजिए, शेयर कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए। धन्यवाद।